नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आर्ती प्रजापती आर्ती प्रजापती यूटूब चैनल पर आप सभी को हार्ती कभी नंदन करती हूँ दोस्तों हमने नमबर सिस्टम के थ्रे वीडियो बनाए हुए थी अगले उनमें आप लोगों ने देखा था किस तरीके से बाइनरी टूडेसिमल में कनवर्ट किया जाता है decimal to binary में convert किया जता है उसके बाद हमने देखा था कि binary to octal में किस तरीके से convert किया जता है octal में से binary में किस तरीके से convert किया जता है और उसके बाद last में part 3 में हमने देखा था कि binary to hexadecimal में किस तरीके से convert किया जता है और hexadecimal to binary में किस तरीके से convert किया जाता है अब आगे के इस part 4 में हम देखेंगे decimal to octal में किस तरीके से convert किया जाएगा और octal to decimal में किस तरीके से हम convert करेंगे तो चलिए देखते हैं किस तरीके से इसे convert किया जाता है दोस्तों आपको याद होगा कि नंबर सिस्टम में binary decimal और hexadecimal का यूज होता है चले आगे और देखते हैं और आगे हमने हर वीडियो में बताया हुआ था आपको कि binary में जो digit होते हैं वो 0 और 1 से बने होते हैं decimal में जो number होते हैं वो 0 से 9 से बने होते हैं और octal में जो numbers होते हैं वो 0 से 7 तक बने होते हैं 0 से 7 जो digit होते हैं उन में से ही वो numbers बने होते हैं इसी तरीके से hexadecimal में भी 0 से लेकर 9 तक और A से लेकर F तक के numbers बने होते हैं अब आज हम देखेंगे कि decimal में से किस तरीके से वक्टल में कनवर्ट किया जाता है चलिए देखते हैं दूस्तों दूस्तों यहां पर मैं एक एक्जामपल ले लेती हूं हमें यहां पर decimal to वक्टल में कनवर्ट करना है हम एक एक्जामपल ले लेते हैं मान लिजए 339 और उसका बीज़े 10 यह हमने decimal नमबर लिख दिया है अब उसे हमें किस में कनवर्ट करना है उसे हमें वक्टल में कनवर्ट करना है तो चलिए देखते हैं किस तरीके से कनवर्ट किया जाता है तो जब हमें decimal में से वक्टल में कनवर्ट करना होता है तो जो भी numbers होता है उसे हमें 8 से भाग देना होता है तो चलिए हम इसे 8 से भाग देते हैं जिस तरीके से आपने देखा था कि बाइनरी में किस तरीके से हमें हमने दो से भागा था इसी तरीके से यहाँ पर हम किस से भागेंगे आट से भाग करेंगे चले देखते हैं तो यहाँ पर हम लिख देंगे आट और यहाँ पर हमारा जो डिसीमल नंबर है वो लिख देंगे अब चली आट का पहाड़ा आपको पढ़ना है तो देखेंगे आट चोक 32 तो यहाँ पर 33 में से 32 जाएगा तो 1 रहेगा और यहाँ पर 9 है तो यहाँ पर रहेगा 1 9 यानिकि 19 अब फिर से हमें आट का पहाड़ा पढ़ना है तो आट दूना 16 तो यहाँ पर कितना बचेगा 3 बचेगा चली आगे देखते हैं एट का पहाड़ा फिर से पढ़ते हैं तो आट पंजे 40 तो यहाँ पर कितना बचेंगे दो बचेंगे अब आगे देखते हैं यहाँ पर 8 तो जब 8 से यह कम संख्या है तो हम क्या करेंगे जब संख्या जब नंबर वह 8 से कम यानि कि यहां पर जिससे हमें भाग करना है उससे कम होती है तो हम आगे अब उससे भाग करेंगे नई लेकिन यहां से लेकर हम यहां तक वह नंबर बना देंगी यानि कि 5 से लेकर यहां 3 तक यानिकि 523 यह कमारा बंगया और टरनेंबर क्या है ना दोस्तों कितना 25 क्या अब हम देखते हैं कि हमने। turned किया है वो सही है यह नहीं। तो तो क्या दोस्तों किन देखते हैंसे इस Kong प्लभ नमबर को ले लेंगे тज। किसमें कनवर्ट करेंगे हम इसे डेसिमल में कनवर्ट करेंगे तो चले बने रहें चले दोस्तों यहां पर हमी आंसर मिला था 5 2 3 और वक्टल का बेज है आंट तो अब हमें इसे किसमें कनवर्ट करना है तो चले देखते हैं किस तरीक से convert किया जता है तो हमें ये जो number से इसे हमें जो base वक्तल का उसके साथ गुना करना है ये कि करके चले देखते हैं पहले हम इसे लिख देते हैं 5, 2, 3 ये हमने लिख दिया अब इन तीनों को 8 से क्या करना है गुना करना है तो देखें यहाँ पर मैंने लिख दिया 8 यहाँ पर मैंने लिख दिया 8 और यहाँ पर भी मैंने लिख दिया 8 8 क्यों लिखा हुआ है क्योंकि वक्तल का base क्या है 8 है इसलिए हमने यहाँ पर 8 लिख दिया अब हम क्या करेंगे इन तीनों के बीच जो है वो जोड करना है क्या करना है जोड करना है अब हम यहाँ पर 8 की पावर रखेंगे 0 यहाँ पर 8 की पावर रखेंगे 1 यहाँ पर रिखेंगे 2 अब आगे देखी यह 3 त्री डिजिट का ही नमबर से अगर 4 डिजिट का जो नमब होता है तो हम यहां पर क्या करते एट की पावर क्या लगा देते थ्री लगा देते आगे अगर आगे भी नंबर्स होते तो हम क्या करेंगे एट की फावर फूर इस तरीके से लिखते ही चलते तो यहां पर हमारे पास थ्री नंबर्स यह त्री डिजिट ही है इसलिए हम क्या क की करें यहां तक ही रखेंगे तो चले देखते हैं हम इन सभी का पहले गुना कर देते हैं और उसके बाद हम क्या करेंगे उसका जोड कर देंगे तो पात तो वैसे ही रखेंगे आठ की जो पावर दो है आठ की दो पावर का मतलब क्या होगा आठ गुना आठ यानि कि 64 प्लस दो गुना यहां पर आठ की पावर वन है तो आठ वैसे के वैसे ही रहेंगे प्लस थ्री गुना आठ की पावर जिरो यहां पर क्या करेंगे मैस का जो रूल से है उसका रूल से है कि जिस भी नंबर्स पर उसकी पावर जो जिरो होती है तो उसका मतलब होता है कि वन होता है क्या होता है वन होता है तो हम यहां पर आठ की पावर जिरो है इसलिए यहां पांच जोगे 20, 2, 6, 35, 30, 32, 32, प्लस, 8, 2, 16, प्लस, 3, 1, 3, अब हम क्या करेंगे इन तिनों का जोड कर देंगी तो क्या मिलेगा हमें? तो 0, 6, 3, यानिकी 9, यहाँ पर 2, 1, यानिकी 3, और यहाँ पर 3, यानिकी 3 देख लेते हैं दोस्तों, हमें यह जो वक्टल नंबर था, उसका हमें डेसिमल नंबर मिल गया क्या मिला? 3, 3, 9, और उसका बेस क्या था? 10, ओके, तो चलिए देखते हमारा आंसर सही है या नहीं है तेख लिजे दोस्तों, यह हमारा आंसर हो गया 3, 3, 9, 20, 10, ओके, तो इसका मतलब यह हो गया, हमने जिस नंबर का जो वक्टल नंबर निकाला था, वो भी सही है और जिस वक्टल का हमने डेसिमल नंबर निकाला था, वो भी सही है चलिए दोस्तों, आगे दूसरा एक एक्जाम्पल ले लेते हैं चलिए दोस्तों, यहां पर हम ले लेते हैं, 2, 0, 2, 2, 0 के और यह है हमारा वक्टल नंबर, अब इस वक्टल नंबर को हम क्या करेंगे, डेसिमल में कनवर्ट करेंगे क्या करेंगे, डेसिमल में कनवर्ट करेंगे तो चलिए दिखते हैं कि इस तरीके से हम इसे decimal में convert करते हैं तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैंगे 4, 2, 0 लिखते हैंगे यहाँ पर एक number ज्यादा ले लेती हूँ ताकि आपको अच्छे से और भी समझ भी आ जाए यहाँ पर मैं लिखते हूँ 3 यहाँ पर मैं लिखते हूँ 3 इसलिए मैंने 4 digit का एक numbers ले लिया है यहाँ पर हम लिखते हैंगे 3 चलिए दिखते हैंगे हमने आपको पहले अगली slide में बताया था कि हमें अब क्या करना है जब औक्टल में से decimal में convert करना होता है तो क्या करना होता है हमें गुना करना होता है वक्टल के base के साथ तो वक्टल का base कितना है 8 है तो हम यहाँ पर 8 से क्या करेंगे गुना करेंगे यह हो गया इसके बीच क्या होगा प्लस होगा यानि जोड होगा अब हम सब की जो 8 बेस लिया है उन सब की क्या रखेंगे पावर रख देंगे तो यहाँ पर पहले 0 पावर यहाँ पर 1 यहाँ पर 2 और यहाँ पर 3 यह मैंने आपको अगली स्लाइड में भी बता थे अगर यहाँ पर 5 डिजिट होते तो क्या आगे 8 की पावर क्या होगी 4 होगी अब हम क्या करेंगे हम इन जो पावर है उनको पहले लिख देंगे तो 3 गुना 8 की पावर 3 तो 8 की पावर 3 क्या होगी 8 गुना 8 गुना 8 तो 8 गुना 8 गुना 8 क्या होगा 512 क्या होगा 512 प्लस 4 8 की 2 पावर यानिकी 8 गुना 8 यानिकी 64 प्लस 2 गुना 8 की 1 पावर यानिकी 8 प्लस 0 गुना 8 की 0 पावर यानिकी क्या होगा 1 चल्ले देखते हैं इनका गुना कर देते 3, 2, 6, 3, 1, 3, 5, 3, 15 प्लस यहाँ पर गुना कर देते चोकी चोकी 16, 1, 6, 24, 21 प्लस यहाँ पर 8 दुना 16 प्लस 0 गुना 1 यानिकी 0 जलो अब इन सभी का हम क्या करेंगे जोड कर देंगे तो 6, 6 और 6, 12, 12 और 6, 18, 18 का 8, 1, 3, 3, 1, 4, 4, 5, 9, 9, 1, 10, 0, 1 5, 1, 6, 6, 2, 8 और यहाँ पर है 1 यानिकी यहाँ पर आजएगा 1 यह हमें क्या मिला हमारा decimal number मिला क्या मिला decimal number मिला अब हम इसे decimal number को क्या करेंगे ओक्टल में convert करेंगे चले देखते हैं तो हमें यह decimal number हमारा मिला था अब इसे हमें क्या करना है ओक्टल में डूंडना है तो चले मैं थोड़ा सा इधर लिख देती हूँ इसे हमें किस में करना है ओक्टल में करना है ओक्टल में करना है चले देखते हैं और उसे हम किस से भाग करेंगे एट से मैंने आपको बताया था कि जब डेसी मल को वक्टल में convert करना होता है तो हमें क्या करना होता है और वक्टल में से जब डेसी मल में convert करना होता है तो हमें वक्टल के बेस के साथ क्या करना होता है गुना करना यह बात आपको खास त्या में रखने हैं जब octal decimal में से octal में convert करना होता है तो 8 से भाग करना है और octal में से जब आपको decimal में convert करना है तो octal के base के साथ numbers को गुना करना ये बात आप अच्छी तरीके से याद रखेगा ताकि आपको कभी दिक्कत नहीं होगी चले देखते 8 का पहाडा पढ़ी तो 8 दु जिरू आ जाएगा तो 8 दुना 16 यहाँ पर बचा चार यानिकि यहाँ 8 यानिकि 6 गुना 8 यानिकि 48 तो यहाँ पर क्या बन जाएगा 0 यहाँ पर कुछ भी सेस नहीं बचेस लेके आ गया 0 आ गया चली अब देखते हैं फिर से 8 का पहाडा पढ़ी आट दुना 16 16 6 6 आट गुना 8 64 अब कितना बचा 64 64 में से 64 जाएगा तो 2 बचा अब फिर से 8 का पहाडा पढ़ी तो 8 3 24 तो यहाँ पर बचेगा 4 अब यहाँ पर 8 अब आगे कोई भाग नहीं निकलेगा इसलिए हम क्या करेगे इसको इस तरीके से लिक देंगे तो हमारी यह जवाब क्य आया 3 4 2 0 और हमने किस में कनवर्ट किया है तो हमने इसे अक्टल में कनवर्ट किया है तो हमारा यह आंसर बन गया अक्टल में ओके चले देखते हैं आगे का आंसर इसी तरीके से है या नहीं है देख लिए दोस्तों यहां पर हमने 3 4 2 0 और यह वक्टल का बेस तो अब आपको पता चल गया कि जो डेसिमल नंबर जो वक्टल नंबर था उसका हमने जिसमें कनवर्ट किया था डेसिमल में उसी का हमने डेसिमल में से कनवर्ट किया वक्टल में तो हमारा आंसर एक ही मिलत है यानि कि हमारा ये आंसर सही है तो दोस्तों अब आपको अक्टल में से डेसिमल में और डेसिमल में से वक्टल में गन्वर्ट करना आ गया होगा अगर आपको कोई दिखत होती है तो आप मुझे comment box में comment लिख दीना मैं अच्छे से फिर से explain करने के कोसिस करूँगी तब तक के लिए हमारे साथ अगले वीडियो के साथ मिलेंगे चले दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो like करे, share करे, comment करे और अगर मेरी इस channel पर आप नए हैं तो मेरी इस channel को subscribe करना ना बुले Thank you so much